हेलो दोस्तों, वेलकम बैक। PowerShell के इस सेकंड वीडियो में आपका स्वागत है। तो दोस्तों फर्स्ट वीडियो में हमने जाना कि PowerShell क्या होता है और कहाँ-कहाँ पे इसकी जरूरत पड़ती है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि PowerShell कैसे काम करती है, मतलब PowerShell की अगर हमें कोई कमांड रन करनी है तो हमें कहाँ पे वो कमांड हम रन कर सकते हैं, किस इंटरफेस पे हम वो कमांड को रन कर सकते हैं और वो कैसे काम करेगी और कौन सा इंटरफेस पर्टिकुलर क्यों है। ठीक है, तो जब आप PowerShell को आप मान लीजिए मेरे पास Windows 10 है, मैं यहाँ पर PowerShell लिखता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर मेरे पास ये बहुत सारे कंसोल ऑप्शन आ जाते हैं। तो सबसे पहले आपको सिलेक्ट करना है कि कौन सा कंसोल आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है, कौन सा सिलेक्ट कंसोल आपको करना है और किस पे वो कमांड रन करनी है। तो उससे पहले आपको जानना पड़ेगा कि ये कंसोल का पर्पस क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो Windows PowerShell, ठीक है, ये एक हमारा ऐप दिखा रहा है, ठीक है। ये पर्टिकुलर कंसोल हमारा 64 बिट के लिए है, जिसपे स्लैश एटी सिक्स लिखा है, ये हमारा 32 बिट के लिए है, ठीक है। तो 32 बिट के लिए है, तो ये जो मेरा ऑपरेटिंग सिस्टम है वो 64 बिट का है, ठीक है। जनरली जो ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं वो 64 बिट के होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम कौन से PowerShell यूज करेंगे, 64 बिट की PowerShell यूज करेंगे। 64 बिट में क्या होता है कि आपका डेटा ज्यादा आ सकता है, 32 में कम डेटा आ सकता है, ठीक है। तो 64 बिट का यूज करना बेटर ऑप्शन है। तो आप यहाँ पर PowerShell 64 और पर आप देख रहे हो दो ऑप्शन आ रहे हैं, एक PowerShell आ रहा है, एक PowerShell ISE आ रहा है, दोनों में ही ये लिखा हुआ है। यहाँ पे भी आप PowerShell देख रहे हो, PowerShell ISE। तो PowerShell और PowerShell ISE में डिफरेंस क्या होता है, कौन कौन सी कमांड हम कहाँ पर रन कर सकते हैं, ठीक है, और इन दोनों का पर्पस क्या होता है, माइक्रोसॉफ्ट ने क्यों हमें दो कंसोल दिए हैं, तो ये, ये चीज हम इस वीडियो में जानेंगे, ठीक है। तो ISE का फुल फॉर्म होता है इंटीग्रेटेड स्क्रिप्ट इन्वायरमेंट, ठीक है, इंटीग्रेटेड स्क्रिप्ट इन्वायरमेंट होता है इसका फुल फॉर्म ISE का, इंटीग्रेटेड स्क्रिप्ट इन्वायरमेंट। मतलब हम यहाँ पर स्क्रिप्ट को बना सकते हैं, एग्जीक्यूट कर सकते हैं, डीबग कर सकते हैं, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर जो ISE इंटरफेस है, अगर हम इसको ओपन करते हैं, ठीक है, ISE को अगर हम ओपन करते हैं, यहाँ पर सबसे पहले मैं PowerShell इंटरफेस को ओपन कर देता हूँ, ठीक है, और ISE को भी ओपन कर लेता हूँ। तो ये है हमारा जो ब्लैक में है, ये है हमारा PowerShell इंटरफेस और ये है हमारा ISE। आप यहाँ पर देख रहे होगे, यहाँ पर एक पेज है, यहाँ पर फिर नीचे स्क्रीन है, ठीक है। तो ये, ये चीज हमें समझनी पड़ेगी, पहले हम इसको समझते हैं। ये हमारा जस्ट इंटरफेस है कमांड प्रॉम्प्ट जैसा, ठीक है, कमांड प्रॉम्प्ट जैसा है। यहाँ पर अगर मैं एक कमांड लिखता हूँ गेट सर्विसेज, ठीक है, तो ये हमें सारी की सारी सर्विसेज दे, दे देता है जो कि हमारी इस कंप्यूटर के ऊपर services dot M S C में है। ठीक है, तो इस कमांड के थ्रू हम सारी की सारी सर्विसेज दे सकते हैं किस पे, कमांड मोड में। ठीक है, कौन सी सर्विस रनिंग है, स्टॉप है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो सारा रिजल्ट आ रहा है। ठीक है, तो इस PowerShell command के थ्रू हम इसको आगे फिल्टर कर सकते हैं जो भी करना हो, बट अभी हमारा यहाँ पर समझना मेन मोटिव है। अगर यहाँ पर हम सेम लिखें गेट सर्विसेज, ठीक है, तो यहाँ पर आप देख रहे हो मैंने एस ई आर लिखा और इसने ऑटोमेटिकली आइडेंटिफाई कर लिया कि भैया ये वाली कमांड रन करना चाह रहे हो, ये वाली कमांड कैसे रन हो सकती है, इसका डिस्क्रिप्शन दिया यहाँ पर हेल्प में। ठीक है, तो वो भी आप देख सकते हो। यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो ये आ गया पूरा आपको कि आप इस कमांड को कैसे कैसे रन कर सकते हो स्ट्रिंग में। ठीक है, तो ये आपको एक एग्जाम्पल के तौर पे दे दिया इसने कि हाँ इस कमांड को आप रन कर सकते हो। मैंने अब अगर मुझे ये मैं रन करता हूँ गेट सर्विस तो इसका रिजल्ट कहाँ पे आएगा, यहाँ पे आ गया। ठीक है, तो आपको ये समझ में आ गया कि रिजल्ट पेन कौन सा है, ये वाला है हमारा। ठीक है, ये है हमारा एग्जीक्यूटिबल पेन, यहाँ से हम एग्जीक्यूट करते हैं। यहाँ पर अगर आप देखोगे यहाँ पर बहुत सारी कमांड्स लिखी हुई हैं। ठीक है, यहाँ पर आपका कौन सा मॉड्यूल सिलेक्टेड है, ऑल मॉड्यूल सिलेक्टेड है। ठीक है, अगर आपको सर्विस कमांड चाहिए यहाँ पर S E R V I, तो यहाँ पर देख सकते हो सर्विस से रिलेटेड सारी कमांड्स यहाँ पर लिखी हुई हैं। ठीक है, get service, new service, new web service, proxy, restart proxy. तो ये, ये थोड़ा सा हेल्पफुल कंसोल है फॉर बिगिनर्स। अगर बिगिनर्स यहाँ पर इसको यूज करना चाहते हैं सर्विस से रिलेटेड, ठीक है, यहाँ पर अगर आप प्रोसेस लिखोगे तो यहाँ पर प्रोसेस से रिलेटेड आपको सारी की सारी कमांड दिख जाएंगी। ठीक है, तो आप यहाँ से भी आप इसको यूज कर सकते हो, रन भी कर सकते हो। ठीक है, यहाँ से आप शो प्रोसेस पे भी क्लिक करोगे तो ये आपको जीयूआई मिल गया कि भैया प्रोसेस का पाथ। ठीक है, ये हम आगे चल के और भी देखेंगे, बट यहाँ पर क्या है एक क्विक व्यू ले लेते हैं। ठीक है, तो ये सारी चीजें आप यहाँ पर कर सकते हो, स्टार्ट प्रोसेस। ठीक है, तो तो यहाँ पर हम सर्विस को रन कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर आपको डिबग का ऑप्शन मिल जाता है। तो ये बहुत सारी चीजें यहाँ पर आपको मिल जाती हैं, बट इस इंटरफेस में आपको क्या है, ये command-line interface है। ठीक है, ये जस्ट लाइक सीएमडी जैसे काम करता है। जैसे सीएमडी हम कमांड प्रॉम्प्ट यूज करते थे पुराने जमाने में, तो कमांड प्रॉम्प्ट को भी आप PowerShell कंसोल में कन्वर्ट कर सकते हो थ्रू दी कमांड PowerShell. आप यहाँ पर से PowerShell लिखोगे तो ये जो आपका कमांड प्रॉम्प्ट है वो PowerShell में कन्वर्ट हो गया है, या ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप गेट सर्विसेज कमांड लिखोगे तो वो चल जाएगी।
ठीक है, गेट सर्विस वो कमांड चल जाएगी यहाँ पर। तो ये जो हमारा PowerShell कंसोल है वो command-line interface है, ठीक है। तो ये जो है हर पर्टिकुलर कमांड के हिसाब से काम करता है। मतलब यहाँ पर अगर मैं मल्टीपल मान लो, अ, कमांड्स लिखता हूँ, मल्टीपल लाइंस लिखता हूँ, तो ये लाइन के हिसाब से काम करेगा। मतलब पहले इस लाइन को एग्जीक्यूट करेगा, फिर उसके बाद उसके नीचे वाली लाइन को एग्जीक्यूट करेगा। बट आईएससी में क्या होता है कि आपने यहाँ पर जस्ट सपोज मैंने एक स्क्रिप्ट ये लिखी है, ठीक है, ये एक स्क्रिप्ट यहाँ पर हम कॉपी कर देते हैं, ठीक है। अगर मैं इसको रन करता हूँ, ठीक है, इस, इस स्क्रिप्ट को मैं रन करता हूँ लाइन वाइज। मैं चाहता हूँ पहले ये वाली लाइन रन करूँ मैं, ठीक है, ये वाली लाइन रन करूँ, तो उसके लिए क्या है, आपको यहाँ पर एक सेलेक्ट का ऑप्शन आता है। मतलब जिस चीज को आप सेलेक्ट करोगे उस चीज को आप रन कर सकते हो, ठीक है। ये देखिए नीचे रिजल्ट आने लगा, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि मैं पूरी को सिलेक्ट करके रन कर दूँ, ठीक है, तो भी रिजल्ट आ गया। तो ये, ये है आईएससी का डिफरेंस। मतलब आईएससी में आप स्क्रिप्ट को उसके पोर्शन को सेलेक्ट करके रन कर सकते हो। ये छोटी सी स्क्रिप्ट है, इसमें कुछ ऐसा है नहीं, ठीक है। अगर मैं इसको कॉपी पेस्ट करके आईएससी पे रन करना चाहता हूँ, सॉरी PowerShell पे रन करना चाहता हूँ, तो आप इसको यहाँ पर पेस्ट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर आप इसको पेस्ट कर सकते हो, ठीक है। तो ये मैंने इसको यहाँ पर पेस्ट कर दिया तो रिजल्ट सेम आ गया, ठीक है। दूसरा तरीका क्या है, आप इस स्क्रिप्ट को नोटपैड में डाल सकते हो, नोटपैड में सेव करके और उसको एक्सटेंशन, इसका मैंने नाम दे दिया, नोटपैड में सेव करके इसका मैंने नाम दे दिया P S one, get service dot P S one. Make sure जो आपकी PowerShell की जो फाइल हो वो पी एस वन होनी चाहिए, ठीक है। तो ये आ गई मेरी यहाँ पर, ठीक है। तो मैं इसको क्या कर सकता हूँ, राइट क्लिक करके भी रन कर सकता हूँ, ओपन विद कमांड प्रॉम्प्ट भी कर सकता हूँ।
बट दोस्तों
बेस्ट प्रैक्टिस ये होती है कि आप पर्टिकुलर ये जो पी एस फाइल है इसको मैं टेम्परेरी फोल्डर, एक मैंने सी ड्राइव में टेम्परेरी फोल्डर बनाया ताकि जितनी भी आपकी स्क्रिप्ट की लोकेशंस हो वो पर्टिकुलर एक ही लोकेशंस रहे, तो ठीक है। तो मैंने यहाँ पर एक सी के अंदर एक फोल्डर बनाया है स्क्रिप्ट, उसके अंदर इसको डाल दिया, ठीक है। अब मुझे इस लोकेशन पे पहुँचना है ताकि मैं इस स्क्रिप्ट को रन कर सकूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आ गया सीडी, ठीक है, तो सीडी स्क्रिप्ट और ये आ गया मैं स्क्रिप्ट। यहाँ पर आप गेट लिखोगे क्योंकि इसकी फाइल का एक्सटेंशन का नाम क्या है, गेट सर्विसेज, ठीक है। गेट लिखोगे, टैप मारोगे तो ये अपने आप उठा लेगा और आप इसको रन कर सकते हो। तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि एक एरर आ रही है, ठीक है। अब ये एरर क्यों आ रही है ये चीज हम समझते हैं।
ठीक है, अभी तक हम कमांड रन कर रहे थे, कोई प्रॉब्लम नहीं था, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं था और कुछ भी नहीं था। तो अब ये एरर क्यों आ रही है और एरर क्या आ रही है? File C script P S one can not be loaded because running script is disable on the system. ठीक है, for more information about the execution policy. ठीक है, ये एग्जीक्यूशन पॉलिसी क्या है, क्यों हमें प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है, तो ये हम समझेंगे नेक्स्ट वीडियो में एग्जीक्यूशन पॉलिसीज के बारे में। ठीक है, एग्जीक्यूशन पॉलिसीज, अब अगर आप इसको आईएससी पे भी रन करना चाहोगे, आईएससी पे देखो मैं ऐसे रन कर रहा था, हो रही थी, ठीक है, बट एज अ स्क्रिप्ट अगर आप इसको आईएससी पे रन करना चाहोगे तो वो भी प्रॉब्लम क्रिएट करेगी। ठीक है, सी स्क्रिप्ट ये मिल गई, मैंने इसको ओपन कर दिया। ठीक है, तो ये, ये आ गई आपकी एग्जीक्यूशन पॉलिसी की वजह से, यहाँ पर भी एरर आ रही, सेम एरर आएगी एग्जीक्यूशन पॉलिसी की वजह से, ये स्क्रिप्ट नहीं रन हो रही है। तो मोटा-मोटा हमने डिफरेंस देख लिया PowerShell कंसोल में और आईएससी। आईएससी आपका बहुत ही इजी टू यूज है, आप स्क्रिप्ट को हाथ के हाथ बना सकते हो, कमांड्स को मॉडिफाई कर सकते हो, किसी पर्टिकुलर कमांड्स का रिजल्ट चाहिए आप उसको देख सकते हो। ठीक है, और डिबगिंग के काम आता है, आगे चल के हम इसको भी समझेंगे कि ये कैसे काम करता है। ठीक है, तो ये पर्टिकुलर जो हमारा आईएससी है वो स्क्रिप्ट डिजाइनिंग का पार्ट दिया हुआ है, और जो कंसोल है आप उस पर वन टू वन कोई भी कमांड रन करके रिजल्ट निकाल सकते हो, इजी टू एक्सेस है, इजी टू रन है। ठीक है, तो हम एक स्क्रिप्ट एग्जीक्यूशन नेक्स्ट कमांड में समझेंगे कि क्या होता है। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.